नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं माई फंडामेंटल। तो दोस्तों आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है और आज इस video में मैं बात करने वाला हूं दो धमाकेदार इंफ्रा सेक्टर के स्टॉक्स के बारे में। तो दोस्तों इन स्टॉक्स का आप अपने थंबनेल के ऊपर देख सकते हैं क्या नाम है। दोस्तों मैं बात करने वाला हूं ashoka buildcon और dilip buildcon के बारे में। तो अगर ये स्टॉक्स आपके पास पड़े हुए हैं और आप मार्केट में गिरावट की वजह से इनको बेचने की सोच रहे हैं तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती होगी, आपको पाप लगेगा। इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि क्यों आपको इन स्टॉक्स में निवेश करना चाहिए और ये क्यों स्टॉक्स आपको आने वाले समय में अच्छे खासे रिटर्न्स कमा के दे सकते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर से कंपनी बिलोंग करती है तो यहां पे मैं इनके order book के बारे में भी जरूर बात करूंगा। order book के बारे में जानना बहुत ही जरूरी है, आपको पता है, क्योंकि ये इंफ्रास्ट्रक्चर से बिलोंग करते हैं और जितनी ज्यादा अच्छी और स्ट्रांग order book होगी उतना ही हमारा पैसा बनने का चांस हमें दिखाई देगा। तो video शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपका कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो आप हमें इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं पहले ashoka buildcon की। तो यहाँ पे मैं आपको इनकी वेबसाइट पे लेके जाना चाहूंगा और अबाउट अस में आप जरूर जाएं। मैं आपको एक सजेशन दूंगा, जब भी आप किसी कंपनी में निवेश करें तो एक बार उनकी वेबसाइट जरूर विजिट करें। तो यहाँ पे अगर मैं कंपनी की बात करूँ तो शानदार लीडिंग हाईवे डेवलपर है इंडिया की। और अगर मैं बात करूँ दोस्तों इनके पास लगभग लगभग थर्टी नाइन पीपीपी प्रोजेक्ट्स पड़े हैं। और पीपीपी किसको बोलते हैं? पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप प्रोजेक्ट्स। तो ये इसका फुल फॉर्म होता है और काफी ज्यादा है, मतलब which is the largest in number by any private player in India. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग लगभग आपको 20 स्टेट्स में ये मिलेंगी और ओवरसीज में ये जो है वो दोस्तों आप देख सकते हैं it is constructing road network for housing development corporation in Republic of Maldives. तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। कंपनी के बारे में आगे आप पढ़ सकते हैं। The company is one of the first Indian infrastructure company to be certified for integrated management systems which encompasses ISO certification for quality, occupational health and safety and environment. तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। इस तरह की अचीवमेंट जो भी कंपनी देती है वो डेफिनेटली अच्छे खासे हमें रिटर्न्स कमा के दे सकती है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये अंडर वैल्यूड है या फिर नहीं। तो यहाँ पे मैं आपको टिकर बाय फिनोलॉजी पे लेके जाना चाहूँगा। अगर आपको लगता है कि हम किसी की वेबसाइट इस्तेमाल कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि प्रांजल कामरा ने हमें पर्सनली इसका परमिशन दिया है, तो उन्होंने बोला है आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज रहते हैं और जितना ज़्यादा कंटेंट हम पर्सनली समय लगाएंगे बनाने में उतना हमें ईजिली मिल जाता है। तो हम कोशिश करते हैं कि आपको ईजिली प्रोवाइड करें और हमें भी ज़्यादा जो है वो दोस्तों काम ना करना पड़े, क्योंकि और भी काफ़ी ज़्यादा हमें काम होते हैं। तो चलिए बात करते हैं इसकी मार्केट कैप की। 2666.87 करोड़ का इनका मार्केट कैप है और मात्र अगर पी की बात करूं तो 6.29 पे चल रहा है, यानी कि साफ साफ आपको अंडर वैल्यूड दिखाई दे रहा है। और बुक वैल्यू की अगर मैं बात करूं तो 98.77 है, जो कि आपको दर्शा रहा है कि कंपनी अपने बुक वैल्यू के नीचे ट्रेड कर रहा है और अगर ट्रेड कर रहा है तो ये हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है। और डेट की अगर मैं बात करूं तो 433..
करोड़ का इनके ऊपर डेट है। और प्रमोटर होल्डिंग भी यहाँ पे हमें अच्छी खासी दिखाई दे रही है, लगभग 54.45 परसेंट की। सेल्स ग्रोथ 3 परसेंट पे है, आर ओ ई 16 परसेंट पे है, R O C return on capital employed भी 20.4554 पे है। थोड़ी सी हमें परफॉर्मेंस कोविड नाइन्टीन की वजह से डाउन दिखाई दे रही है, बट कंपनी यहाँ पे अच्छा खासा परफॉर्मेंस हमें दिखा सकती है। डेट टू इक्विटी रेशियो आप देख सकते हैं 0.17 है, जो कि काफ़ी अच्छा है। प्राइस टू कैश फ्लो भी आप देख सकते हैं 3.6 है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी आप देख सकते हैं जो भी काफ़ी अच्छा हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। डीआई की अगर मैं बात करूं तो अच्छा खासा माल इनके पास पड़ा हुआ है, लगभग लगभग 27.64% का। पब्लिक के पास आप देख सकते हैं 14.64 है और एफआईआई के पास भी 3.24% यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जो काफ़ी अच्छा है। कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ आप देख सकते हो 30.03% है पास तीन साल से, और कंपनी जो है वो रेवेन्यू ग्रोथ भी अच्छा दिखा रही है। और कंपनी ने सबसे बड़ी चीज़ है डेट देख सकते हैं आप कितना सिग्निफिकेंटली कम किया है, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है, जो काफ़ी बढ़िया चीज़ हमें यहाँ पे फंडामेंटली दिखाती है। और कंपनी जो अगर आप देखेंगे टेक्निकली भी यहाँ पे बाय बनाती है और बाय ऐसा बनाती है कि आपको शानदार रिटर्न्स कमा के देगी। जब ये कंपनी 120 के बाद निकल जाएगी ना तो आपको रॉकेट बनती हुई दिखेगी। और अगर मैं आपको टारगेट्स की बात बताऊं ना तो आपका यहां से पैसा डबल होने के चांसेस है। कितने? 60 से 90% तक के चांसेस हैं। अंटिल कंपनी के साथ कुछ बुरा हो जाए तो वो हमें कुछ चीज़ें देख सकते हैं। एक चीज़ जो मुझे थोड़ी सी दिक्कत वाली दिखी वो ये है कि इनके ऑर्डर बुक में हमें थोड़ी सी कमी दिखाई दी एज कंपेयर टू सितंबर 2020। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मिलियन में डाटा है, तो अगर मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके दिखाऊं तो 9300 करोड़ के आसपास इनका मार्केट ऑर्डर बुक था सितंबर में, और अभी ये हो गया है nine thousand one hundred, nine thousand के आसपास। तो ये चीज़ें आप देख सकते हैं जो आपको कम होती हुई दिखाई दे रही हैं, बट यहाँ से कंपनी ग्रो कर सकती है। और ये कम होने का कारण ये है कि इनको रिसेंटली फास्टली प्रोजेक्ट्स नहीं मिल रहे हैं as compare to Dilip Buildcon. Dilip Buildcon का अगर बीएसई का वेबसाइट आप विजिट करेंगे तो आपको वहां पे समझ आएगा कि कंपनी काफ़ी ज़्यादा प्रोजेक्ट्स जीत रही हैं। और dilip buildcon की अगर मैं बात बताऊं जो मैं आपको आगे बताने वाला हूं तो आपको काफ़ी ज़्यादा हैरानी होगी कि हमें अभी भी ये शेयर काफ़ी ज़्यादा सस्ते प्राइस में मिल रहा है। तो ऑर्डर बुक यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको पूरा चार्ट ग्राफिक दिख रहा है किस तरह का इनका है। रोड एच एम जो है वो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है, रोड ईपीसी उसके बाद आता है, उसके बाद power T and D and other आता है, उसके बाद रेलवेज आता है जो 7.6% इनका ऑर्डर बुक में रहता है। और अगर मैं अदर की बात करूं तो यहाँ पे आपको 0.9% दिखेगा, जो काफ़ी अच्छा ऑर्डर बुक है। अभी भी ऑर्डर बुक बुरा नहीं है, मार्केट कैप अगर आप देखेंगे उसके कंपैरिजन में आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। बट यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट जो आएगा यानी कि मार्च में जो इनका एनुअल रिपोर्ट आएगा उसमें मैं देखूंगा कि कंपनी कैसा परफॉर्मेंस यहाँ से आपको दिखाता है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं हम अभी dilip buildcon की कि dilip buildcon को आपको क्यों बाय इस समय करना चाहिए। तो dilip buildcon का भी आप मार्केट कैप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं ये seven thousand six hundred four, six hundred forty seven point four eight crore का मार्केट कैप है और पी आप देख सकते हैं 24.9 पे है। और ashoka buildcon देख सकते हैं आप कितना ज्यादा सस्ता आपको दिखाई दे रहा है।
और अगर मैं बात करूं दोस्तों इसके बुक वैल्यू की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 269.57 है और प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है 75% की। तो 75% की जो होल्डिंग है वो काफ़ी शानदार है, काफ़ी बढ़िया है। इसको मैं एक किस्म का बोलूँगा बीजेपी स्टॉक, हालांकि बोलना नहीं चाहिए, बट जो इनके प्रमोटर्स हैं उनके काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लिंक हैं गवर्नमेंट के साथ, तो ये एक एडवांटेज ज़रूर रहता है प्रोजेक्ट जीतने में। हालांकि बिडिंग होती है बट फ़ायदा तो मिलता ही है। कंसर्न क्या है कि इनके ऊपर डेट आप देख सकते हैं 3256.22 करोड़ का है और अगर आप देखेंगे इसका मार्केट कैप तो आप देख सकते हैं मार्केट कैप के आधा इनका डेट है। तो यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो की अगर मैं बात करूं तो 0.90 है। कंपेरेटिवली अगर आप ashoka buildcon के साथ देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है। प्राइस टू कैश फ्लो अगर आप देखेंगे तो 4.13 है, जो कि अच्छा मुझे यहाँ पे लगा। प्रमोटर होल्डिंग की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे हमें काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिखाई दी। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ प्रमोटर्स की तो 75% जो होल्डिंग है वो प्रमोटर्स के पास पड़ी हुई है। और वहीं पे ashoka buildcon की अगर मैं बात करूं तो ashoka buildcon के पास मात्र मात्र फोर्टी, अ, 54% के आसपास पड़ी हुई थी, जो एक हमारे लिए ज़रूर हो सकता है कि, अ, एक डिसएडवांटेज ज़रूर हो। उसके बाद अगर मैं बात करूं पब्लिक की तो पब्लिक के पास 9.03% है। एफआई के पास अगर मैं बात करूं तो एफआई के पास 8.84% है, यानी कि जो एफआईआई हैं इसमें अच्छी खासी यहाँ पे बाइंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और अगर मैं अदर्स की बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 0.01% माइनस में आपको दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं यहाँ प्रमोटर्स की तो प्रमोटर्स ने अपनी जो होल्डिंग है वो प्लेज रख रखी है, बट उन्होंने इसको प्लेजिंग कम की है। यानी कि अगर मैं बात करूं जून 20 की तो लगभग 28.64% था और अभी ये 25% के आसपास पहुंच गया है। और जो D I F I S हैं वो थोड़ी बहुत होल्डिंग रिड्यूस कर रहे हैं, बट डेफिनेटली अभी मैं बोलूँगा पॉजिटिव है। डी आई एस की अगर मैं बात करूँ तो डी आई एस के पास 7.14% है और उन्होंने अपनी यहाँ पे होल्डिंग यहाँ पे बढ़ाई है, जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पे नज़र आती है। और ashoka buildcon की जो प्रमोटर होल्डिंग है वो बिल्कुल भी प्लेस्ड नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का रेवेन्यू अच्छा है, आर ओ ई अच्छा है, आर ओ सी ई अच्छा है, कैश कन्वर्जन साइकिल भी आप देख सकते हैं और पी ए टी और, अ, सी एफ ओ भी आप देख सकते हैं 1.95 पे स्टैंड करता है। उसके बाद अगर मैं कंपनी की बात करूं तो कंपनी की जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो आप देख सकते हैं और कॉन्टिजेंट लाइबिलिटीज आप देख सकते हैं five thousand two hundred four, two hundred, uh, fifty four point six one crore का है। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे आपको वो चीज़ें समझनी है, वो ये है कि कॉन्टिजेंट लाइबिलिटीज़ हम किनको बोलते हैं। कॉन्टिजेंट लाइबिलिटीज़ हम उन्हें बोलते हैं जिनमें हमारा जो पैसा है, लेट से एग्जांपल दूंगा कि आप म-, मेरा, मेरा दुकान है, आप मेरे पास आते हैं बिस्किट खरीदने के लिए और आप बोलते हैं अगर मैं आपको 4 दिन में पैसा दे दूंगा और अगर आप वो 4 दिन में पैसा चुका देते हैं तो वो कॉन्टिजेंट लाइबिलिटीज़ कॉन्टिजेंट लाइबिलिटीज़ नहीं रहेगा। और अगर आप 4 दिन में जो है वो पैसा नहीं चुकाते हैं तो आपका जो कॉन्टिजेंट लाइबिलिटीज़ है वो लाइबिलिटीज़ में बदल जाएगा। सी-, इन सिंपल वर्ड, अगर आप समय दिए गए अनुसार उस पैसे को चुका देते हो तो कॉन्टिजेंट लाइबिलिटीज़ नहीं रहता है।
अगर आप नहीं चुकाते हो तो आपका जो कॉन्टीजेंट लाइबिलिटीज़ है वो लाइबिलिटीज़ में बदल जाता है। तो ये तो बात हो गई कंपनी की। अभी मैं बात करूंगा दोस्तों इनके ऑर्डर बुक की। ऑर्डर बुक के बारे में बात करना बहुत ही ज़रूरी है। तो ऑर्डर बुक दिखाने से पहले मैं आपको बता दूं कि रिसेंटली ये यहाँ पे ऑर्डर भी जीत रहे हैं। अगर मैं आपको बता दूं कि लेटेस्ट जो है वो two thousand four hundred thirty, two thousand four hundred thirty nine crore का इन्होंने ऑर्डर जीता है। और अगर मैं ऑर्डर बुक की बात करूं जो आपको मेरी वेबसाइट पे मिल जाएगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इससे बड़ी ही होगी। जी हाँ, मैं आपको थोड़ा सा पुराना डाटा दिखा रहा हूँ, बट यहाँ से आपको ग्रोथ होती हुई दिखेगी। अगर मैं आपको इसके शेयर प्राइस का बताऊं तो दोस्तों इसका जो शेयर प्राइस है वो इसकी ऑर्डर बुक के साथ साथ ग्रो करता है। अगर आप ये ऑर्डर बुक देखो रहे हो और आपको दिखाई दे रहा है, मैं थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूं, तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये 15, 16, 17, 18 में अच्छा खासा शेयर प्राइस ग्रो, ग्रो कर रहा था। जैसे ही इसका order book grow, D growth हुआ तो वैसे ही इसका शेयर प्राइस भी, और फिर से ये ऑल टाइम पे खड़ा हुआ है और उस तरह से ये अभी नहीं भागा है। एक समय पे 1200-1300 के आसपास मिलता था और आज आपको मात्र 600 के आसपास मिल रहा है, उससे नीचे ही ये शेयर आपको दिखाई दे रहा है। तो ऑर्डर बुक जो है वो दोस्तों ये डाटा मिलियन में है और आपको और ज़्यादा 26,000 करोड़ के आसपास का इनका मार्केट का ऑर्डर बुक है, तो और ज़्यादा ये आपको आने वाले समय में ग्रो करता हुआ दिखेगा, जो इसको डेफिनेटली ग्रो कर रहा है। और इसको जो है वो ashoka buildcon के कंपैरिजन में अभी बीएसई पे अपडेट हो रहा है कि इनको ये ऑर्डर मिल रहा है, वो ऑर्डर मिल रहा है, तो ये आप चीज़ें ध्यान में रख सकते हैं। कंपनी जो है वो दोस्तों काफ़ी बढ़िया है। मैं कोशिश करता हूं कि चीज़ों को शॉर्ट रखूं। यहाँ पे मैं आपको क्वार्टरली नतीजे नहीं बताता हूं, यहाँ पे मैं आपको कंपनी का कोई भी वो डाटा नहीं बताता हूं जो आपको ईजिली मिल जाता है। यहाँ पे मैं वो चीज़ें बताने की कोशिश करता हूं जो ईजिली अवेलेबल नहीं है और विजन आगे क्या रहता है ये मैं आपको यहाँ पे video में बताता हूँ। और यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें रहती हैं, वरना मार्केट में तो आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें ईजिली मिल जाती हैं। तो दोस्तों video अच्छी लगे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। और अगर मैंने कोई चीज़ें छोड़ दी हैं जो मुझे इंक्लूड करनी चाहिए थी, आप मुझे डेफिनेटली कमेंट करके बता सकते हो। नेक्स्ट वीडियोस में मैं वो कोशिश करूँगा लाने की। धन्यवाद।